जहांके रामगीरी परवत पर महाकवी कालिदास ने अपने महाकाव्य मेक दूतम की रचना की थी जहां विश्व की प्राचिंतम सेल लेनाट साला भी जहां इस्तित है इस इलाके में भगवान स्री राम ने यहां वन्वास के महतपूर्ण समय बिटाए इसी इलाके के विशाल हर्देव अरण से तो अब पूरी दुनिया परिचीत हो चुकी है जिहां हम बात कर रहे हैं 36 गड़ के सरगुजा की जहांकी सरगुजिया बोली की अपनी अलग मिठास है एक समय कांग्रेस का गड़ माना जाने वाला सरगुजब लाका 2023 के विधानसवा चुनाओं में पूरी तरह धगया और सभी के सभी सीटों पर बीजेपी ने सेंद लगा दी नमस्कार मैं हूँ नविन और आज बात इसी सरगुजब लोगसभा सीट की सरगुजब 36 गड़ का सबसे ठंडा चेत्र माना जाता है सैनानी मैंपार जैसी जगों में भरी गर्मी में इसी ठंडा का एहसास करने हजारों की संख्या में आते हैं लेकिन इस बार की गर्मी थोड़ी अलग है इस बार सियासत की गर्मी समान्ने गर्मी नहीं है इसमें राजनीती सियासत का पारा भी चड़ते उतरते देखा जा रहा है सरगुजा लोकसभा का चुनावी इतिहास बताता है कि यह 37 गर्ण राज्य बनने के पुर्वर तक कांग्रिस का सबसे मजबूत गर्ण रहा है लेकिन वर्तमान में सरगुजा भाजपा का गर्ण बन चुका है सरगुजा में कमत कमल लगातार खिलता जा रहा है और पंजे की पकड़ हर लोकसभा चुनाव में कमजोर होती चली गई है सरगुजा की सियासत में राजपरिवार का दखल और वर्चस वपहले आम चुनाव से ही रहा है वर्तमान में सरगुजा की सियासत में रियासत के महराजा यान टीएची देव ही है हालकी 2023 के विधानसभा चुनाव में खुद के संग समुचे छेतर में कांग्रेस की करारी हार के बाद सियासी पिक्चर से एक करब सियंदेव गायब से हैं बावजूद इसके इलाके में कांग्रेस की राजनिती बाबा साहब के इर्द गिर्द ही गुमती है वही भाजपा अब यहां पुर्व अध्यक्ष स्वर्गी शिव प्रताप्षणी के बाद किसी एक चेहरे पर केंद्रीत नहीं है भाजपा के पास यहां मंत्री राम विचार नेताम, पूर्व केंद्री मंत्री रेलुका सिंग, पूर्व प्रदे सद्धक्ष राम सेवक पैकरा जैसे कई आदिवासी चेहरे हैं भाजपा ने इस सीट से संत गहिरा गुरु के बेटे चिंतमरी महराज को टिकेट दिया है चिंतमरी महराज का कुछ दिनों पहले ही कांगरेस से मोव बंग हो गया था और उन्होंने बीजेपी का दामन थाम दिया था चिंतमणी महराज कमर जाती से हैं, गुरु परिवार से होने के नाते समाजिक रूप से छेतर में मजबूत पकड़ रखते हैं राजनितिक रूप से भी अपनी पैट अंचल में बना चुके हैं राजनिती जीवन की सुरुवात उन्होंने भी भाज़वा से ही की थी लेकिन 2013 विधान सुबा चुनाओं से पहले भाज़वा चोड़ कांग्रेस में शामिल हो गए थे कांग्रेस के टिकेट पेर दो बार अलग-अलग विधान सबा छेतर से विधायक भी रहे हैं बात करें 2013 में तो लूंडरा से और 2018 में सामरी से विधायक रहे हैं लेकिन 2013 के चुनाओं में टिकेट कटने के बाद भाज़वा में वापस चले गए और नतीजा ये रहा कि सर्गुजा की सभी सीटे कांग्रेस बुरी तरीके से हार गई माना जाता है कि कांग्रेस की हार और भाज़वा की जीत में चिंता मड़ी महराज का भी बहुत पड़ा योगदान रहा है सर्गुजा की एतिहासिक जीत के नायक भले ही कई रहे हूँ लेकिन इसका प्रतिफल चिंता मड़ी माहराज को भाजपा की लोग सबर टिकेट के साथ मिला है पाल्टी ने उन्हें जाती गत सम्मिकर्णों से इतर नए प्रयोग के साथ टिकेट दी है दूसरी ओर कांग्रेस ने भी इस बार प्रयोग किया है कांग्रेस ने वरिष्ण नेता की जगा से युवा चेहरे पर दाउन लगाया कांग्रेस ने युवा कांग्रेस की राष्टी प्रदादिकारी ससी सिंग को प्रत्यासी बनाया, ससी सिंग मजबूत राज़ितिक परिवार से आती है सारफिं सिग्पुर्वमंत्री स्वार्वितुलेश्वर्षिंग की बेटी है सार्फिंग को राजनीती विरासत में मिली हुई है सुरत पुर जीनेवे जीरब मचाय सदस्ञ है उनके पिता स्रकार में स्वार्वितु दूल splits ओर संघंडी जे टीम है उसमें ससी सिंग शामिल है सर्गुजा महाराजा और पूर्व उक्मक्नत्रित ये सीद्यों का समर्थन भी ससी सिंग के साथ दिखता है माना जाता है कि 36 गड़ की सत्ता की चावी सर्गुजा और बस्तर संभाग के विधान सवा सीटों से ही आती है विधान सवा में यहां सभी सीटों पर फिलहाल कमल खिला हुआ है अब लोगसबस में यह सीट लोगों की निगाहों में है सर्गुजा लोगसबस सीट अजादी के बाद यानि 1952 में अस्तित्युत में आई जानकारों का मानना है कि सर्गुजा लोगसबस में 2019 की तरह मोदी लहर तो नहीं लेकिन मोदी मैजिक भी बरकरार है यहां इस्थानी मुद्दों के साथ राष्टवाद का मुद्दा भी मतदाताओं के मन में हैं इसके साथ ही विधान सबच चुनाओ 2023 में मिली कांग्रेस को करारी हार के बाद से कांग्रेस में विखराओ की इस्तिती भी है दूसरी और भाजपा में 23 की एतिहासिक जीत और आदिवासी मुख्यमंत्री बनने के साथ उत्साह भी दिखता है हाला कि जन्ता युवा और वरिष्ट के बीच चुनाओं का आंक लंकर नफ़ और नुकसान भी टटोल रहे हैं प्रचार अभ्यान में अगर देखा जाए सर्गुजा लोगसवा छेटेविनर तो प्रचार अभ्यान में भाजपा बहुत आगे रही हैं मुख्यमंत्री साह सहीत भाजपा के राष्टी नेताओं ने कई सभाय कर जन्ता को रिजाने में कोई कमी नहीं छोड़ी है बात करें महतारी वंदन योजना और महालक्ष्मी जैसी योजनाओं की उचर्चा इस इडाके में हैं जिसका असर बोटिंग में जरूर देखने को मिल सकता है चेत्रवर समीकरण के अधार पर फिल हाल तो भाजपा का पड़़ा इस लोगसाबा में ज्यादा दिख रहा है बात सन 1952 के पहले चुनाओं में तो सरगुजा लोगसाबा में दो सांसर चुने गए थे एक समानने वर्ग से एक आदिवासी वर्ग से पहला और दूसरा चुनाओं इसी तरह से बड़ी सीटों पर हुआ था 1952 में बावुलाद सीं आदिवासी वर्ग से कांग्रेस के टिकिट पर चुनाओं जीते थे 1957 के चुनाओं में दोनों ही दूसरी बार संसर बने लेकिन कांग्रेस के टिकिट पर 1962 में या सीट पूरी तरह आदिवासी वर्ग के लिए आरक्षित हो गई थी और अब एक ही सांसर यहां चुन जाने की सुरुवात हो गई थी आदिवासी आरक्षित सीट पर कांग्रेस नेता बाबुनात्सी का विजय अभ्यान लगातार जारी रहा और बावन के पहले चुनाओं से लेकर इकत्तर तक लगातार वे पांच बार चुनाओं जीत कर संसर पहुचे थे 1975 में अपात काल के बाद कांग्रेस वीडियो दिलहर सरगुजा में भी चली 77 के चुनाओं में इसका असर भी देखा गया 77 में कांग्रेस को इस सीट पर करारी हार का सामना करना पड़ा और भारती लोगडल के लरंग साय चुनाओं जीतने में सफल हुए थे असी और 84 के चुनाओं में कांग्रेस ने वापसी की और 84 में वीजय प्रदापसी कांग्रेस के टिकेट पर चुनाओं जीते थे लेकिन 89 के चुनाओं में इस सीट पर भाजपा का खाता खुल गया भाजपा की टिकेट पर लरंग साय ने इस अभेद केले को भेद दिया 1989 में सरगूजब में भाजपा का कमल खिला ही था कि 2 साल बाद याने 1999 में चुनाव में कमल फिर मुर्ज आगीया 1999 के चुनाव में कांघ्रेस फिर से सांधार वाप से की कांगरेस ने चेहरा बदला और खेल साय सींग जीत कर संसत पहुचे बात 1996 के चुनाव की तो खेल साय सींग के साथ कांगरेस को फिर जीत मिली हला की 98 के चुनाव में लरंग साय के साहरे फिर कमल खिल गया लेकिन 99 के चुनाओं में भाजपा की हार और खेल साय के संग कांग्रेस की एक और जीत हुई बात सन 2000 की तो मद्द प्रदे से अलग होकर 36 गड़ अलग राज्य बना राज्य बनने के बात 2004 में लोगसभा का पहला चुनाओ यहां हुआ इस चुनाओं के पहले 2003 के विधानसवा चुनाओं में कांग्रेस के गड़ को भाजपा जीतकर सरकार बना चुकी थी 2004 के चुनाओं के दवरान राज और केंदर में दोनों में भाजपा की यह सरकार थी इस तरह भाजपा हर दृष्टी से मजबूत की स्थितिनी थी इसी का फाइदा भाजवा को मिला और सर्गुजा में अब की बार कमल ऐसा खिला कि वह मुर्जा नहीं पाया 2004 में सर्गुजा से भाजवा के किकिट पर नंद कुमर साय चुनाव जीते और संशत पहुंचे हालकि 2004 में देश में कांग्रेस गटबंदन की सरकार बड़ी थी लेकिन इसका असर 2009 के चुनाव में सर्गुजा पर नहीं पड़ा और कमल खिला जारी जहा 2009 के चुनाव में भाजवा ने चहरा बड़ा लेकिन सर्गुजा वासियों ने मन नहीं बड़ा 2009 के चुनाव में भाजवा ने मुराली लाल सीम को टिकिट दिया और वे भी जीत कर संशत पहुंचे सं 2009 के बाद 2014 और 2019 में भाजवा प्रयोप करती चली रही और चेहरे में बड़लाव भी जारी रहा 2014 के चुनाव में कमल भान सी जीते तो 2019 के चुनाव में पहली बार इस सीट से महिला संसत के रूप में रेड़ पासी जीती और संसत पहुंची 1952 के पहले चुनाव से लेकर 2019 के चुनाव तक सरगुजा सीट में गोंड जाती का ही वर्चस व रहा है क्योंकि भाजवा और कांग्रेस दोने ही पार्टी की ओर से इस जाती से टिकेट दिया जाता रहा है लेकिन 2004 के चुनाव से लगातार नए चेहरे को चुनाव में उतानने वाली भाजवा ने इस बार कमर जाती से टिकेट दे कर सब को चौका दिया है क्योंकि अबादी के हिसाब से इस सीट पर गोण जाती की बहुद्दा है सरगूजा संसदी छेतर में विधान सवा की आठ सीटे आती है 2023 के चुनाव में बीजेपी ने इन सभी सीटों पर जीत दर्जी की जब की 2018 की चुनाव में सभी आठ सीट कांग्रेश के पास थी 36 गर राज बनने के बाद से अब तक कांग्रेश या सीट नहीं जीत पाई है 2018 में इस संसदी छेतर की सभी आठ सीटों पर जीत के बावजूद कांग्रेश 2019 का लोग सबाव चुनाव थार गई थी सर्गुजा में कांग्रेश के वर्चस को लरंग साय ने खत्म किया था बाबुलाल सी सर्गुजा सीट से लगातार पांच बार सांचाथ चुने गए वे 1952 से 1970 तक लगातार जीते रहे 1997 में उन्हें पहली बार हार कर सामना करना पड़ा और लरंग साय और खेल साय सीट से इन तिन बार सांचाथ चुने गए हैं खेल साय सीट लगातार दो चुनाव जीते थे जबकि लरंग साय लगातार वो भी दो चुनाव जीते थे नहीं जीते थे सर्गुजा सीट पर सुरू सही कांग्रेस का वर्चस्व रहा है बाबुलाज सींग कांग्रेस की टिकेट पर लगातार जीत रहे थे 1977 में पहली बार लरंग साय ने उन्हीं चुनावती दी साय 1977 में भारती लोकदल की टिकेट पर चुनाव लड़े और बाबुनात सींग को पठकरी दे दी इसके बाद 1980 में लरंग साय हार गए लरंग साय 1989 और 1999 में बीजेपी के टिकेट बर सांसा चुने गए थे कांग्रेश की खेल साय सी ने उनिसäg जोंक्याबबे, 96 और अन्ठानबे में इस सीट का प्रतिनी बिवल दुत तिया था बाद 2019 में तो भाजबा प्रत्याशी रही रिडुकास सींगजी घीती थी रेलुकाची ने कांग्रेस प्रत्यासी और तीन बार शांसाद रहे बरिष्ट कांग्रेस ने था खेल साइसी को डेल लाग से अथिक मतों से हराया था रेलुकाची को जहां 6,63,711 वोट मिने थे जबकि खेल साइसी को 5,5,380 वहीं तीसरे नमबर पर नूटा रहा था जिसके इसाब से 29,000 वोट आये थे गोड़वाना गरतन प्रत्यासी यासादेवी 24,000 मतों के साथ चौथे नमबर पर रही थी इसके साथ ही बच्पा प्रत्यासी बच्पा प्रत्यासी को 18,000 मत प्राप्त हुए थे जातिकत समीकरण से इतर अगर वरतमान में छेतरी भवगोलिक और राज्यतिक समीकरण को देखे तो भाजपा का पड़ला यहां भारें दिखता है क्योंकि सर्गुजा लोगसाबा में सामिल सभी आथ विदान सबसीटों पर भाजपा फिलहल का बिज है अम्भीकापूर, सितापूर, लूंटरा, सामरी, रामानुजगंज, प्रेमनगर, प्रतापूर और भटगाओं इन सीटों में तेश के विदान सबस चुनाओं में भाजपा ने भारी मतों से जीत हासिल की थी इस लिहास से कांग्रेस के सामने एक बड़ी चुनवती छेत्री भावगोलिक समीकरण को साधना भी है 2019 के चुनाओं में मत प्रतिसद के इसाब देखें तो भाजपा को 53.4 और कांग्रेस को 40.42 प्रतिसद मत प्राप्त हुए थे 2019 के इस चुनाओं में 75 फिस्दी से अधिक मतदान हुआ था अनुमान है कि इस बार भी यह रिकार्ड बना रहेगा सरगुजा में रेल और हवाई सेवा बड़ा मुद्दा है इसके साथ इसाथ धर्मांतरन और हिंदू मुस्लिम का मुद्दा भी यहां हावी है धार्मिक मुद्दों के अलावा कोड़ा खननन विस्थापन और हरण हजदेवरण का मुद्दा भी यहां पर है तो साथ इसाथ बेरोजगारी परायान के साथ इसाथ सिख्छा और स्वास्त सुन्धाओं का भी अभाव यहां मुद्दा बना हुआ है सर्गुजा की वर्तमान हालातों पर गौर करें तो दोनों पार्टियों के लिए फिलहाल रहा आसान नहीं है कांग्रेस में रहने के बाद भी चिंता मड़ी महराज को भाजपा से बड़ी उम्मीदों के साथ प्रचासी बनाया है उनके समर्थक कांग्रेस में भी गिने जा लोट सेयर में 13% के करीब रहा था सर्गुजा के लोगों को मोदी की गरंटी पर भरोसा है हालाकि कांग्रेस से दल बदल कर आये चिंता मड़ी महराज को उम्मीदवारबाय बनाए जाने किसे अंदर खाने में भाजपा में नराजपी भी साफ देखी जा सकती है लेकिन उस का इतना असर फिलहाल नहीं दिखता वहीं कंग्रेस के स्सेशिंग को मयदान में उतारा है कंग्रेस से भाजपा में चिंता मड़ी कंग्रेस के लिए चिंता का सबब लाते है यह New Division CG haben कर इस सीट को कांग्रेस की जोली में डाल पाती है या नहीं, इसके लिए हमें इंतजार करना होगा चार जुन का, आज बस इतना ही अगले अंक में नबजे टटो लेंगे 36 गड़ के किसी नए लोग सबा की, तब तक मुझे दीजे इजाज़त, नमस्कार, राम राम, जै जोहार झाल नमस्कार्ण